क्या आपको अभी अभी एक खराब रिव्यू मिला है वन स्टार टू स्टार रेटिंग और साथ में नाराज कस्टमर कॉंग्राचुलेशन्स बढ़ाई हो अरे नाराज मत हो यह निगेटिव रिव्यू असल में बड़े काम के होते हैं हर सुबह साड़े बड़े इस लिए नीचे जो रेट सा बटन बड़ा हुआ है बड़ा सा सबसक्काइब बटन उसको दवाईए सबसक्राइब कीजिए और कल का वीडियो मिस्स मत कीजिए अच्छे मैं बताता हूं कि इस वीडियो का आइडिया मुझे कैसे मिला इस महीने हम और food business marketing के videos कर रहे हैं तो मुझे एक restaurant उनका call आया उनका restaurant ठीठाग चल रहा है customers भी एची खासी quantity में मिल रहे हैं लेकिन वो बड़े upset थे कि यार सारी मेहनत करने के बाद भी हर रोज एक दो negative reviews जरूर मिल जाते हैं उनका question था कि मैं 100% positive review कैसे maintain करूँ मुझे लगा कि ये problem कई सारी लोगों के साथ हो सकती है इसलिए इसके बारे में बात करनी जरूरी है आपको 100% reviews की तरफ focus नहीं करना चाहिए negative reviews के भी अपने फायदे होते हैं negative reviews असल में positive reviews को और ज़्यादा भरोसे मन्द और ज़दा trust वर्दी बनाते हैं इसका मतलब ये नहीं है कि आपको अभी से negative reviews लेनी कोशिश शुरूर कर देनी चाहिए लेकिन आपको negative reviews से एकदम डरना भी नहीं चाहिए एक businessman को तोर पर आपको पता है हम सबको पता है कि 100% customers को satisfy कर पाना impossible है और आजकर के smart customers भी इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं एक survey के हिसाब से 68% customers किसी भी business पर तब ही भरोसा करते हैं जब positive और negative दोनों टाइप के reviews असे मिले हुए हो किसी भी platform पर किसी भी business को अगर सिर्फ 5 star rating मिली हुई है 5 star reviews मिले हुए हैं तो 95% customers उस पर भरोसा ही नहीं करते reviews word of mouth publicity का एक modern तरीका है लोग लिख कर, photo कीच कर या फिर video shoot करके बताते हैं कि हमने किसी खास product के साथ कैसे enjoy किया, कैसा experience रहा ये experience उनलों को help करता है जो future में उस product को खरीदना चाहते हैं अगर 100 लोग किसी product की तारीफ कर रहे हैं तो होने वाले buyers को उस पर अपने आप confidence होता है reviews SEO में भी helpful होते हैं क्योंकि आप बार-बार अपने product या service की details को नहीं बदल सकते हैं अपडेट नहीं कर सकते हैं लेकिन reviews में आपके product का नाम और उसका type बार-बार repeat होता है अगर आपको कोई negative review देता है तो एकदम से depressed होने की जरूरत नहीं है negative review का एक और फाइदा ही होता है कि वो आपको आपके business के weak points के बारे में बताते हैं इंसान हो या business 100% perfect कोई नहीं हो सकता है इसलिए जो भी आपके business की कमियां बताता है उसे humbly accept करिए और ठीक करने की कोशिश करिए लेकिन यहाँ यह याद रखिए कि negative review बेहत कम हो तभी अच्छा है 10% से ज्यादा negative review या 1 star 2 star rating बिलकुल मत होने दीजे ज्यादा positive rating और reviews के लिए आप हमारे जो special playlist है उसको select करके उसको click करके ऊपर अपसका लिंक आ रहा है आप उन videos को देखे आपके लिए बहुत helpful रहेंगे So friends आज के लिए इतना है thank you so much for watching this video वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें और मुझे facebook, twitter, instagram पर follow करें I'm Amitivari from Amitivari.net and I will see you tomorrow morning at 8 30 again Thank you very much, goodbye